Hey everyone, welcome back to Craftokri. इस होली के त्यौहार पर हम घर पर ही खुद ही प्योर ऑर्गेनिक Holi colours बनाएंगे। मैंने एक बोल कॉर्नफ्लावर लिया है, इसमें मैं हाफ बोल टेलकम पाउडर मिलाऊंगी। आप दोनों की इक्वल क्वांटिटी भी मिक्स कर सकते हैं। इससे इसमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू ऐड होगी, प्लस एक स्मूथनेस भी आएगी। ये हमारे सारे कलर्स का बेस रेडी है। अब इसी बेस में हम अलग अलग चीज़ें मिक्स करके अपने कलर्स बनाएंगे। अपना आज का पहला ग्रीन कलर बनाने के लिए मैं फ्रेश कटा हुआ पालक लूँगी। उसे पीस कर छान कर ये जूस निकाल लेना है। इसमें पल्प बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। पालक को बहुत अच्छे से थ्री फोर टाइम्स पानी में वॉश करना मत भूलिएगा। फिर इस जूस को कॉर्नफ्लावर मिक्स में इस तरह से ऐड करते जाना है। ये हमें तब तक ऐड करते जाना है जब तक कि हमें एक अच्छा सा प्यारा सा ग्रीन कलर ना मिल जाए। आज मैं सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स अपने किचन से ही यूज़ करूँगी। बच्चों के लिए अगर आप ये कलर्स बना रहे हैं तो आप उसमें बेबी पाउडर भी मिक्स कर सकते हैं, या फिर आप चाहो तो थोड़ा सा रोज़ वाटर भी डालिए, उससे बहुत ही प्यारी खुशबू ऐड होगी। मेरी फंकी सी होली कार्ट और चंदन वाला होली पेस्ट सीखने के लिए नेक्स्ट वीडियो मिस मत करिएगा। ये एक थिक ग्रीन पेस्ट सा बन गया है, इसे अच्छे से धूप में सुखा लेना है। सेकेंड कलर बनाने के लिए हम हल्दी या पिसे हुए गेंदे के फूल यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ टर्मरिक में पानी ऐड करके थिक सा पेस्ट बना रही हूँ। आप सबको पता ही है कि हल्दी तो वैसे भी स्किन के लिए बहुत ही अमेजिंग होती है। हार्म करना तो दूर की बात है, ये तो उल्टा एंटीसेप्टिक होती है। अब इसे धीरे धीरे अपने बेस में मिक्स करते जाइए। आपको जितना भी डार्क येलो कलर चाहिए उतनी हल्दी ऐड करते जाओ। इसका कोई भी फिक्स रेशियो नहीं है क्योंकि ये सारे नेचुरल कलर्स हैं। इसे भी ड्राई होने दीजिए। अगर आपको बहुत ब्राइट सा येलो कलर चाहिए ना, तो आप इसे ड्राई होने के बाद फिर से एक दो बार हल्दी का पेस्ट मिक्स कर सकते हैं। मैं तो थोड़ा सा पेस्टल सा येलो कलर बना रही हूँ। थर्ड कलर बनाने के लिए मैं धुला और फ्रेश कटा हुआ पर्पल कैबेज यूज़ करूँगी। इसे पीस कर मैंने छान लिया है। अब इसे भी हमें बेस में मिक्स करते जाना है। आपको जितना भी डार्क कलर चाहिए ना, उतना जूस डालते जाइए। अगर आप इसमें इस पत्ता गोभी का जूस थोड़ा सा और मिलाएंगे तो आपको एक पर्पल सा शेड मिल जाएगा। बेटर होगा कि आप इसको पहले एक बार ड्राई होने दें, फिर इसमें दोबारा जूस मिलाएं। फोर्थ कलर बनाने के लिए मैंने फ्रेश कटा और धुला हुआ बीटरूट लिया है। ये देखिए मेरे हाथ ऑलरेडी कलर्ड हो चुके हैं। आप इस जूस को as a liquid Holi colour भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसका कलर बहुत ही डार्क सा प्यारा सा आता है। इसमें कोई भी हार्श केमिकल्स नहीं है और ये आपकी स्किन के लिए एकदम हंड्रेड परसेंट सेफ है।
इसे ड्राई करने के बाद ना मैंने इसमें फिर से एक बार बीटरूट जूस मिलाया है, क्योंकि ये सूखने के बाद थोड़े से कलर्स हल्के हो जाते हैं। अगर आप मुझसे पूछो तो मैंने इसमें टोटल तीन बार बीटरूट जूस मिलाया है, तब जाकर मुझे अपने मनपसंद ब्राइट सा रेड कलर मिला है। फिफ्थ कलर बनाने के लिए हमें थोड़ा सा ही बीटरूट जूस मिलाना है। इसे हमें फाइनली पीचिश पिंक सा बहुत ही प्यारा सा कलर मिलेगा। जो मैंने वीडियो में फाइनल शेड दिखाया है ना, उसमें मैंने थोड़ा सा ज़्यादा बीटरूट मिलाया है। ये देखिए, पांचों कलर्स मेरे हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक हैं। अब इन्हें मैं धूप में सुखाने के लिए बालकनी में रखने जा रही हूँ। छठे गुलाल के लिए मैं ब्लू फ़ूड कलर यूज़ करूँगी। जितना भी आपको वाइब्रेंट कलर चाहिए, उतनी इसकी ड्रॉप्स ऐड करते जाइए। इस तरह से आप इन सभी कलर्स के ढेरों लाइट और डार्क शेड्स बना सकते हैं। ये देखिए, ये अभी स्काई ब्लू है। अगर इसमें और कलर्स ऐड करते जाएँगे तो एक डार्क सा टर्कोइश ब्लू कलर बन जाएगा। ये देखिए, यहाँ पे मैंने ग्लव्स नहीं पहने तो मेरे हाथों में ब्लू कलर लग गया है। इसलिए हमेशा फ़ूड कलर्स यूज़ करते वक्त ग्लव्स पहनना मत भूलिए। अपने सातवें गुलाल के लिए मैं येलो फ़ूड कलर यूज़ कर रही हूँ। इस बार मैं एकदम ब्राइट सा येलो कलर बनाऊँगी। दूसरा कलर बनाने से पहले अपने ग्लव्स को धोना भी मत भूलिए। अब मैं लिक्विड रेड कलर की कुछ ड्रॉप्स ऐड करके पेस्टल सा पिंक कलर बनाऊँगी। ये स्पेशली बच्चों के लिए हंड्रेड परसेंट सेफ़ हैं। ऐसे प्यारे से कलर्स हों तो होली खेलने का मज़ा ही अलग है, वरना मार्केट के कलर से होली खेलते हुए आज हर कोई घबराता है कि पता नहीं स्किन को ये कितना डैमेज करेंगे। अपनी बची हुई बीटरूट से मैंने रायता बना लिया है। हमें कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं करनी है। कैबेज जूस से मैंने अपनी डिप बना ली है। प्लस बची हुई वेजिटेबल्स को कुक करके आप सूप या सब्ज़ी बना सकते हैं। सेम वे हल्दी को भी आप दाल या सब्ज़ी में यूज़ कर सकते हैं। चलिए बालकनी में चलकर देखते हैं कि हमारे कलर्स धूप में सूख कर कैसे हो गए हैं। आपको नहीं लगता कि ये सारे कलर्स थोड़े से लाइट हो गए हैं? ये पालक देखिए, टॉप लेयर एकदम डार्क ग्रीन कलर है। इसको क्रश करेंगे तो हमें एक लाइट पेस्टल सा ग्रीन कलर दिखाई देगा। जब ये फुली ड्राई हो जाएँगे ना सारे कलर्स तो हम इन्हें मिक्सी के जार में पीस लेंगे, जिससे कि इसमें किसी भी तरह के कोई लम्ब्स ना बचें। ये ग्राइंड करने के बाद देखिए कितना प्यारा सा ग्रीन कलर बन गया है। इसका टेक्सचर भी एकदम स्मूथ हो गया है। मोर ओवर मिक्सी में पीसने से इसके पार्टिकल्स एकदम इवनली मिक्स हो जाते हैं।
अपने मिक्सी के जार को बार बार वॉश मत करिए, उससे वो गीला हो जाएगा, आपको दिक्कत होगी। उसके बजाय इसको पेपर नैपकिन से वाइप करके नेक्स्ट कलर पीसते जाइए। इससे आपका टाइम और एनर्जी दोनों सेव होंगे। मेरे सारे कलर्स रेडी हैं, इसमें से बीट रूट वाला रेड कलर मेरा फेवरेट है तो आप भी जल्दी से कमेंट करके बताइए कि आपका फेवरेट कलर कौन सा है। फ्रेंड्स और फैमिली के साथ होली सेल्फी लेने के लिए मैं एक नया सेटअप बना रही हूँ। मेरा आने वाला वीडियो बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। ये हमारे किचन इंग्रेडिएंट से इतने ब्यूटीफुल से नेचुरल कलर्स बनते हैं कि इनके शेड्स को वर्ड्स में डिस्क्राइब करना बहुत ही डिफ़िकल्ट है। बस आप इन्हें बना कर ही इनकी ब्यूटी को एडमायर कर सकते हो। मोर ओवर ये आपने अपने हाथों से खुद बनाए हैं तो आप एकदम श्योर होते हो कि इसमें कोई भी हार्श केमिकल्स या शार्प पार्टिकल्स नहीं हैं जो आपको नुकसान पहुंचाएँ। मैंने तो आज आपको सिर्फ कुछ ही कलर्स बना के दिखाए हैं। आप अपनी क्रिएटिविटी यूज़ करके हंड्रेड्स ऑफ टोन्स और भी बना सकते हैं। बस ज़रूरत है तो अपने किचन के नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के ट्रेजर को एक्सप्लोर करने की। आप सबको Craftokri की तरफ से होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। Bye bye, happy and safe Holi.